देखिए, कल Chirag Paswan सड़कों पर नजर आ रहे थे। आपको बता दें कि उन्होंने एक मार्च निकाला था और वो जिस तरीके से bihar में शराबबंदी हो, जहरीले शराब से लोगों की मौत हो या कोरोना काल में लोगों की जान गई हो, इन तमाम मुद्दों को लेकर जिस तरीके से लगातार हत्याएं हो रही है, इन तमाम चीज़ों को लेकर कल वो राजभवन मार्च कर रहे थे। राज्यपाल को ज्ञापन सौंपने के लिए उन्होंने जेपी गोलंबर से इसकी शुरुआत की थी और उस वो राजभवन जाना चाह रहे थे। तस्वीरें कल किस तरीके से निकलकर सामने आई वो आप लोगों ने देखी होगी कि Chirag Paswan अपने तमाम कार्यकर्ताओं के साथ राजभवन के लिए निकले थे जेपी गोलंबर से और वहां पर प्रशासन के द्वारा रोकने की भी कोशिश की गई, लाठियां भी चटकाई गई उनके कार्यकर्ताओं के ऊपर। उसके बावजूद Chirag Paswan को भी सचिवालय थाना ले जाया गया, फिर वहां से उन्हें राजभवन ले जाया गया। लेकिन उन सब के बीच जिस तरीके से Chirag Paswan और उनके कार्यकर्ताओं के ऊपर लाठी चली और पुलिस प्रशासन जिस तरीके से नज़र आ रही थी, जो कहा जाए कि पुलिस प्रशासन एक्टिव मोड में कल था। हर जगह पर डाक बंगले चौराहे की बात करें, इनकम टैक्स चौराहे की बात करें या patna म्यूजियम जहां पर Chirag Paswan को रोका गया, वहां से उनको सचिवालय थाना ले जाया गया, जिसके बाद फिर वहां से उनको राजभवन ले जाया गया। उसके बाद उन्होंने ज्ञापन सौंपा। लेकिन यह सवाल आज bihar के पूर्व स्वास्थ्य मंत्री और लालू प्रसाद यादव के बड़े लाल Tejpratap Yadav से किया गया कि आखिरकार Chirag Paswan के ऊपर लाठी चलाई गई। उन्होंने कहा कि जिस तरीके से हम लोग भी सड़कों पर आते हैं, हम लोगों के ऊपर भी लाठियां चलती हैं, ये सब तो चलता ही रहता है। अपनी मांगों को लेकर वो सड़कों पर उतरे हैं तो उनको जिस तरीके से जो उनकी मांग है उस मांग को पूरा करना चाहिए। सरकार से उन्होंने मांग किया है और उस मांग को सरकार पूरा करे। ये बात तेज, Tejpratap Yadav जो bihar के पूर्व स्वास्थ्य मंत्री और लालू यादव के बड़े लाल हैं, सुनिए उनका बयान।
कल Chirag Paswan bihar बचाओ यात्रा पे निकले थे, पर उन पर लाठी चार्ज हुआ और उनका कहना है कि Nitish Kumar में हिम्मत नहीं है कि उन पर वो एफआईआर दर्ज करा दें।
देखिए, सब लोग, हम लोगों ने भी मार्च करने का काम किया था और Nitish Kumar जी के कुछ जो पार्टी के लोग थे उस छत पर चढ़ के पथराव करने का काम किए थे और पुलिस के द्वारा भी पथराव करने का काम हुआ था उस समय में। हम लोग तो लगातार जितने भी यूथ आइकन, जितने भी bihar के जितने भी लीडर लोग हैं, जो सामाजिक न्याय को जो फॉलो करने वाले लोग हैं, सब लोग अपनी अपनी बात को और अपने हक की लड़ाई को लड़ने का काम कर रहे हैं। और जब प्रदर्शन हुआ तो उसमें लाठी चार्ज हुआ है, होता रहता है, चलता रहता है। अपनी मांग को उन्होंने रखने का काम किया तो सरकार उस मांग को पूरा करने का काम करे।